नमस्कार आप देख रहे हैं आवाज न्यूज राजसार और मैं हूँ आपके साथ सलोनी चलिए रूप करते हैं समाच्चार की और उपखंड शेत्र ग्राम पंचायते 27 ए की ग्रामिनों द्वारा नहिर एडी माइनर के पानी तेल तक नहीं पहुँचने पर लगाया गया धरना ग्रामिनों का कहना है कि 93rd से लेकर 30, 32, 33, 34, 35 ए तक पानी नहीं पहुचने पर फसर के सचाई नहीं की जा सकती अंशन पर बैठने की जेतावनी देदी ग्रामिनों का कहना है कि प्रशासन की मिली भगत के करन पानी की एक बूंद भी नहीं पहुच पा रही है क्हेट के मालिकों का कहना है कि हमें फसल बीजने में काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है बिना पानी की ना तो कोई फ़सल पैदा होती है और ना ही बुआई बज़ाई भी हो पा रही है पानी की समस्या कुले कर ग्राम वसियों ने समस्या सचाई पानी का मुख्य कारण बताते हुए प्रशासन को अवगत कराया पर प्रशासन के कान के तिले जूर तक नहीं रेंगा गिरामिरों ने भारी रोज के साथ आमिरन अंशन पर बैठ कर धरना लगाने की चेतावनी दी अगर सुनवाई नहीं हुई तो संपून जल्दाय विभाग की जिम्मेदारी होगी आवाज न्यूज राजस्तान से ब्यरोचेफ रमेश बागडी की खस रिपोर्ट आगे जड़ी सकति भती तो अगे तो बैठ सकता है चे जागदार लोग त önemस्पनाँ राज नहीं ज पानी जाओ ऊ गण्लों ता lóg अनना है रभ्ये लहके ते ब हैठ चाकता और स्दोर्श्तग कोर्लिकरन कंपानी नहीं जाए जए इनध से टाइका प्रसासन को हमने कई बार बोल दिया अब जैपुर की कमी है वाँ जाना पड़ेगा और क्या है लेकिन हमारे को कहते हैं कि आप चलो हम आ रहे हैं आप चलो हम आ रहें हैं म के लगा दें कि आपका पानी पूरा कर देगा और पानी एससे बोड रहते एससे बोड रहते कि आपसे पानी संबला नहीं जाएगा सिंभाड़ा तो अपने आप नी जाए रहे हो गया पानी होगे है है पानी होगा ना जाएगा सार एक 332 डिखा दूं आप या टैल बना रखिये पाल बना रखिये तो नेर में एक ही होती है दो ने होती ठीक हूँ और तीन चक कहा आगे आगे इस नहर पर कितने जमीन पड़ती है कितने मरपा कितने मोगे आगे तीन मोगें तो इनमें बिल्कुल पान नहीं जाता है अब दिखा दो कि नहर में पानी अगर जा रहा है तो हम आपना बोरी इस तरह बांध के अभी चले जाएंगे